नमस्ते दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel POOJA GHAR SANSAR में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको प्रेग्नेंट होने के कुछ ऐसे लक्षण बताऊंगी जो सबसे शुरुआती होते हैं और इससे आप बहुत ही जल्दी अंदाज़ा लगा पाएंगे कि आपको गर्भधारण हुआ है या नहीं हुआ है। फ्रेंड्स, बहुत सारी महिलाओं को जब उन्हें pregnancy ट्राई करती हैं तो मन में ये सवाल और प्रश्न ज़रूर आते हैं हर महीने कि हमें इस बार गर्भधारण होगा या नहीं। तो कुछ लक्षण बहुत ही खास होते हैं जो हमेशा आपको स्टार्टिंग के कुछ दिनों में ही पता लग जाएंगे, जिसके लिए पीरियड मिस होने तक का भी वेट नहीं करना पड़ता है। सो फ्रेंड्स, वीडियो को without waste any time start करते हैं। सो फ्रेंड्स, सबसे पहली जो बात होती है वो होती है मिस्ड पीरियड की, जो कि एक 100% कंफर्म तरीका होता है हमारी pregnancy को डिटेक्ट करने का। pregnancy को जब मिस्ड पीरियड हो जाते हैं तब हम यूरिन सैंपल से चेक करते हैं। बट फ्रेंड्स, कई बार मिस पीरियड होना pregnancy का ही लक्षण नहीं होता है। कई बार हमारे हेल्थ की कंडीशन की वजह से, प्रॉपर हमारे हार्मोन्स नहीं होने की वजह से भी हमारे पीरियड्स इनरेगुलर हो जाते हैं। इसके अलावा जो सबसे प्रारंभिक लक्षण होता है जब एक एग स्पर्म से मीट कर लेता है और फर्टिलाइजेशन हो जाता है। सो फ्रेंड्स, आपके यूट्रस की मांसपेशियां बहुत ज़्यादा खींचने लगती हैं। इस कंडीशन में आपके शरीर में एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन हार्मोन का लेवल भी बढ़ने लगता है, जिसकी वजह से आपके पेट में दर्द होना, गैस बनना, कॉन्स्टिपेशन, कब्ज की शिकायत होना बहुत ज़्यादा आम हो जाती है। इसके अलावा फ्रेंड्स, आपके ब्रेस्ट में भी थोड़ी बहुत सूजन हो सकती है, भारीपन हो सकता है। इसके अलावा फ्रेंड्स, आपको निपल के आसपास थोड़ा टेंडरनेस जैसा फील हो सकता है, जो कि केवल छूने मात्र से आपको अजीब सा एहसास दिलाएगा। इसके अलावा फ्रेंड्स, बहुत सारी महिलाओं को फ्रीक्वेंसी ऑफ यूरिनेशन की बहुत अधिक परेशानी हो जाती है। Frequency of urination it means कि जब आपके यूट्रस की मांसपेशियां बढ़ने लगती है, जो कि आपको आंखों से दिखाई नहीं देती है पहले के कुछ दिनों में। सो फ्रेंड्स, जब यूट्रस बढ़ता है तो इसके बिल्कुल ही नीचे कनेक्टेड होती है यूरिनरी ब्लैडर, जिस पे प्रेशर पड़ने की वजह से अगर ये फुल नहीं है तो भी आपको बार-बार यूरिन पास करने की समस्या हो सकती है। ये सबसे अर्लियर फेज और साइन और symptoms pregnancy का माना गया है कि आपको फ्रीक्वेंसी ऑफ यूरिनेशन बहुत बढ़ जाती है, आपको हर 15 मिनट या 20 मिनट पे लगता है कि आपको यूरिन जाना है। इसके अलावा फ्रेंड्स, जब आप यूरिन पास करते रहते हैं तो उस समय यूरिन का कलर थोड़ा डार्क भी येलोइश कलर का दिखाई दे सकता है। फ्रेंड्स, कई बार हमें pregnancy कंसीव होने के बाद भारी मात्रा में डिस्चार्ज होने लग जाता है, क्योंकि फ्रेंड्स जब एक भ्रूण आपके गर्भाशय में जाकर चिपकता है तो यहाँ से जितनी भी गंदगी होती है, अशुद्धियाँ होती हैं, वो हमेशा शरीर बाहर की ओर ढकेलने लगता है ताकि एक भ्रूण का पोषण अच्छे से हो पाए, वो अच्छे से स्टेबलाइज्ड हो पाए और उसका डेवलपमेंट भी ठीक तरीके से हो। इस वजह से पहले के कुछ महीनों में आपको डिस्चार्ज हैवी जाता है।
जो कि क्रीम टेक्सचर का हो सकता है दोस्तों। इसके अलावा मूड में परिवर्तन होना, जी मिचलाना, उल्टियाँ आना, चक्कर हो जाना, बहुत ज़्यादा बदबू आना, किसी स्मेल से आपको बहुत ज़्यादा जी मिचलाना, इसके अलावा फ्रेंड्स सिर में दर्द होना, ये सारे बहुत ही आम लक्षण होते हैं जो बहुत सारी महिलाओं पे पीरियड मिस होने के बाद दिखाई देते हैं। लेकिन जो लक्षण मैंने आपको बताए हैं वो बहुत ही अर्लियर स्टेज में होते हैं। तो कभी भी आप अपनी pregnancy को डिटेक्ट करना चाहते हैं तो आप अपनी पीरियड मिस होने के वन वीक पहले से इन लक्षणों को महसूस करना और ध्यान देना शुरू कर दीजिए। अगर ये सारे लक्षण आपको महसूस होते हैं तब भी आपको अपने पीरियड मिस होने तक का इंतज़ार ज़रूर करना चाहिए। इसके अलावा फ्रेंड्स मन में और भी कोई सवाल है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकती हैं। इसके अलावा आप मुझे फेसबुक पेज पे या फिर इंस्टाग्राम आईडी पे, जो कि POOJA GHAR SANSAR है, वहाँ पे भी फॉलो कर सकती हैं। वहाँ पे भी मैं डेली बहुत ही अच्छी जानकारियाँ लेकर आती रहती हूँ। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। Please like, share and subscribe channel को जरूर कर लीजिएगा। नेक्स्ट टाइम फिर से मिलेंगे नए वीडियो के साथ। अपना पूरा ध्यान रखिए दोस्तों। Take care, thanks for watching.